tilka manjhi bhagalpur university का यूजी में एडमिशन के लिए, पार्ट वन में एडमिशन के लिए आपका first merit list जारी हो चुका है। आप डाउनलोड भी कर लिए होंगे। अगर आप अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं, अपना नाम नहीं चेक किए हैं तो जाकर चेक कर सकते हैं। इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूं, उस वीडियो का लिंक आई बटन में एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या हमारे चैनल पे आप जाकर देख सकते हैं, वो वीडियो दिया हुआ है। अब दोस्तों, जिन लोगों का नाम आ चुका है first merit list में, उनको पता होना चाहिए कि भाई किस तरीके का इसका एडमिशन प्रोसीजर है, क्योंकि इसमें जो आपको ऑनलाइन भी प्रोसीजर है, ऑफलाइन भी प्रोसीजर है, दोनों प्रोसीजर से आपको गुजरना पड़ेगा। एंड इसका डेट क्या है और उसके बाद आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है, ये भी जानना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। तो ये सब मैं आपको डाउट इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो बेसिकली मैं आपको बताना चाहूँगा, आज आपका है छब्बीस जून, तो आज से आपका एडमिशन प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है। आज से आपको एडमिशन करवा लेना है। आज से स्टार्ट हुआ है छब्बीस जून से और इसका लास्ट डेट जो आपका दो जुलाई रखा गया है। मतलब आप जोड़ सकते हैं, लगभग आपको इसमें छः सात दिन का टाइम दिया गया है। इसी बीच में आपको जाकर कॉलेज में भी एडमिशन करवाना होगा और ऑनलाइन पेमेंट भी करना होगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा एडमिशन का प्रोसीजर क्या है। तो सबसे पहले तो आपको जो है ऑनलाइन तो सबसे पहले तो आपको ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करना होगा। अब कितना फ़ी पेमेंट करना होगा ये अभी तक पता नहीं चला है, लेकिन आपको जो यूजर आईडी एंड पासवर्ड मिला है, उस यूजर आईडी एंड पासवर्ड से आपको tmbu के यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर आपको लॉगिन करके एंड वहाँ पर आपको फ़ी पेमेंट करना होगा, जिसमें आपका गर्ल्स का अलग फ़ी लगेगा एंड बॉय का अलग लगेगा, डिफरेंट डिफरेंट आपका पेमेंट लगेगा, जो कि अभी तक मुझे पता नहीं चले चला है। पता चलेगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे मेंशन कर दूंगा। अब आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के बाद आपको एक पेमेंट स्लिप मिलता है, उस पेमेंट स्लिप को आपको डाउनलोड करके रख लेना है। अब यहाँ से आप जैसे पेमेंट कर देते हैं, उसके बाद आपको अपना कॉलेज विजिट करना है। जो कॉलेज आपको अलाउट किया गया है, जो कॉलेज में आपको एडमिशन के लिए आपको नाम दिया गया है, उस कॉलेज में जाकर आपको एडमिशन करवाना होगा जाके। अब मान लीजिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है, आपको ये पता होना चाहिए, तो मैं आपको बता देता हूँ आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है। तो सबसे पहले तो आपको दसवीं का दसवीं का मार्कशीट एंड एडमिट कार्ड लगेगा, बारहवीं का एडमिट कार्ड एंड मार्कशीट लगेगा, मतलब दोनों का आपको मार्कशीट एंड एडमिट कार्ड लगेगा। आधार कार्ड लगेगा, एप्लीकेशन फॉर्म जब अप्लाई किए होंगे ऑनलाइन tmbu university में यूजी में पार्ट वन में एडमिशन के लिए, उस समय आपको रिसीविंग मिला होगा, उस रिसीविंग को आपको लेकर जाना होगा, एप्लीकेशन फॉर्म को, पेमेंट स्लिप आपको लेकर जाना पड़ेगा, जो अभी आप पेमेंट किए होंगे, जो मैं आपको बताया हूँ ऑनलाइन आपको पेमेंट करना होगा, वो पेमेंट स्लिप जो आपको मिला है उसका जीरोक्स या आप लेकर जाएंगे कॉलेज। उसके बाद आपको चार फोटो लेकर जाना है, कलर फोटो लेकर जाना है अपने कॉलेज। कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, अगर आप S C S T O B C हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, जनरल वाले का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। उसके बाद आपको इनकम सर्टिफिकेट लगेगा, ये सब डॉक्यूमेंट आपको लगेगा। उसके साथ साथ आपको ये जो आपको डॉक्यूमेंट मैं आपको बताया हूँ, ये सब का जीरोक्स लगेगा, जो मैं आपको अभी डॉक्यूमेंट बताया है जो मैं अभी आपको डॉक्यूमेंट्स बताया हूँ, इन सभी का आपको जीरोक्स लगेगा, जिसमें आपका दसवीं का और बारहवीं का मार्कशीट और एडमिट कार्ड दोनों का आपका दो दो कॉपी लगेगा, मतलब दो दो जीरोक्स लगेगा। उसके बाद जितना आपको नीचे में बताया हूँ, Aadhaar card, application form, payment slip, colour photo, caste certificate, income certificate, इसका आपको एक एक जीरोक्स लेकर जाना है कॉलेज में। उसके बाद आपको सी एल सी, आपको जो है कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट जो होता है आपको, वो आपको ओरिजिनल लेकर आपको कॉलेज में जमा करना होगा, तभी आपका एडमिशन होगा। सबसे आपका मेन चीज़ जो आपका वो सी एल सी है, सी एल सी आपको लेकर कॉलेज में जाना होगा। अब पूरा प्रोसेस मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा, लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब इस पर मैं अलग एक वीडियो बना दूंगा, जैसे मेरे पास कोई यूजर आईडी एंड पासवर्ड आ जाएगा तो मैं लॉगिन करके पेमेंट कर दूंगा। पेमेंट करके मैं आपको दिखा दूंगा। पेमेंट कीजिएगा आप, स्लिप आपको मिलेगा, स्लिप आपको कॉलेज में लेकर आपको जमा करना होगा। जो कॉलेज आपको अलॉट किया गया है, जो मैं आपको डॉक्यूमेंट बताया हूँ, ये सब डॉक्यूमेंट को आपको जीरोक्स एंड ओरिजिनल लेकर जाना है। तो ओरिजिनल आप लेकर जाइए, सी एल सी ओरिजिनल लेकर जाइए कॉलेज में। एंड वहाँ पर आपका जो है सबका डिपार्टमेंट बना रहता है कॉलेज में। जैसे अगर आपका हिस्ट्री ऑनर्स है, हिस्ट्री ऑनर्स है, हिंदी ऑनर्स है, आपका बोटनी ऑनर्स है, जूलॉजी ऑनर्स है, इन सभी का आपका एक डिपार्टमेंट बना होता है। जब आप कॉलेज जाइएगा तो आपको पता चल जाएगा। वहाँ पर जाकर सभी डॉक्यूमेंट को आप जो है वेरिफिकेशन करवाइएगा, काउंसलिंग करवाइएगा। उसके बाद आपका जो है वहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। सब डॉक्यूमेंट को आप जमा कर दीजिएगा तो आपका एडमिशन हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसीजर है। आई होप आप समझ चुके होंगे प्रोसीजर। कुछ अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, या हमारा ईमेल आईडी पड़ा हुआ है हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में, उस ईमेल आईडी पर अपना मोबाइल नंबर सेंड कीजिए, हम आपसे बात कर लेंगे, आपका डाउट क्लियर कर देंगे। क्योंकि डायरेक्टली हम आपको अपना मोबाइल नंबर नहीं दे सकते हैं, क्योंकि सब लोग हमको परेशान करने लगेगा। तो इस तरीके से पूरा प्रोसीजर है, मुझे लगता है कि आप समझ चुके होंगे। कुछ प्रॉब्लम है तो मैं आपको बता ही दिया हूँ, टेलीग्राम से जुड़ जाइए या हमें मेल कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।